तो फोर टाइप की प्रोफाइल्स होती हैं, local profile, mandatory profile, default profile and roaming profile. तो प्रोफाइल एक्चुअल में एक ऐसा फोल्डर है आपका जहाँ पे यूजर्स के डेस्कटॉप की सेटिंग्स वगैरह रहती हैं। अगर वो एक आपके पीसी पर यानी कि जिस पे लॉगिन कर रहा है सिस्टम, यानी कॉम वन पे अगर वो लॉगिन कर रहा है और उसकी प्रोफाइल कॉम वन पे ही रहती है तो वो है लोकल प्रोफाइल। ओके, और सेकंड है मैंडेटरी प्रोफाइल। मैंडेटरी प्रोफाइल एक तरह का टेम्परेरी प्रोफाइल्स होती हैं, यानी आप किसी यूजर्स को एक टेम्परेरी प्रोफाइल देते हैं, वो उसमें कोई भी चेंजेस करता है, जब लॉग ऑफ कर देता है वो, तो उसकी जो भी सेटिंग्स उसने की हैं वो सब डिलीट या रिफ्रेश हो जाती हैं। डिफ़ॉल्ट प्रोफाइल, डिफ़ॉल्ट प्रोफाइल एक ऐसी प्रोफाइल है जिसके अंदर आप एक प्रोफाइल जनरेट करते हैं और आप चाहते हैं कि जितने भी यूजर्स बने उनको यही इसी तरह की प्रोफाइल यानी इसी तरह की सेटिंग्स मिले, उन वो होती है डिफ़ॉल्ट प्रोफाइल। और रोमिंग प्रोफाइल ये होती है कि सपोज अगर आप किसी सर्वर के यूज़र हैं और आप कॉम वन से लॉगिन करते हैं तो जो आपका प्रोफाइल है वो सर्वर पे सेव रहता है और आप यूज़ कर सकते हैं कॉम वन के थ्रू। जैसे मैं यहाँ पे दिखाऊंगा आपको, आपका अगर रोमिंग प्रोफाइल है तो आपको एक सर्वर के यूज़र्स हैं और आप कॉम वन के थ्रू जब लॉगिन करेंगे तो आपका जो डेटाबेस है यानी आपका डेस्कटॉप, जो माई डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब सर्वर पे सेव होते हैं। तो इस प्रोफाइल को हम बोलते हैं रोमिंग प्रोफाइल। और अब मैं आपको एक एक करके आप बताता हूँ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लोकल जाएगा। तो जैसे कि अमूमन एन टी एल डी आर हमारी मिसिंग होती है, तो अभी हम खुद ही इसको एन टी एल डी आर को डिलीट कर देते हैं और फिर इसको रीस्टोर करेंगे। तो my computer open करें, सी ड्राइव, सी ड्राइव में एन टी एल डी आर ये जो फाइल है इसको हम डिलीट कर देते हैं, डिलीट। और अब एक बार सिस्टम को रीस्टार्ट करते हैं, रीस्टार्ट। और अब आप देख रहे हैं एन टी एल डी आर आपका मिसिंग है क्योंकि हमने खुद ही एन टी एल डी आर को डिलीट कर दिया था। तो अब क्या इस फाइल की डिलीट होने की वजह से हमको सिस्टम को दोबारा रीइंस्टॉल करना पड़ेगा, दोबारा सब कुछ वही सेटिंग्स करनी पड़ेंगी, दोबारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने पड़ेंगे? नहीं, आप ये फाइल।
एंटर। और आप देख रहे हैं कॉम वन पे जो हमने कॉम टू पे बैठकर एक डेमो फोल्डर क्रिएट किया था, वो डेमो फोल्डर यहाँ क्रिएट हो चुका है। तो इस तरीके से हम रिमोटली डेस्कटॉप मैनेज कर सकते हैं। हम किसी भी पीसी को कहीं से बैठ के भी मैनेज कर सकते हैं। जिस तरीके से हमने अभी रिमोट डेस्कटॉप किया, ठीक उसी तरीके से रिमोट डेस्कटॉप को हैंडल करने का एक और वे है जो वेब ब्राउज़र के थ्रू आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले उसके लिए आपको आई I S service install करनी पड़ेगी। तो अब हम कॉम वन को रिमोटली वेब ब्राउज़र के थ्रू एक्सेस करना चाहते हैं। ये है सीपीयू सॉकेट। अगर यहाँ पर लिखा हुआ है सॉकेट नंबर सेवन तो ये P1 का मदरबोर्ड है। अगर यहाँ पे लिखा होता PGA 370 तो ये P3 का मदरबोर्ड था। तो सबसे पहले वायर को लगभग एक इंच वायर का जो ऊपर का वाइट कवर है इसको हटाना है एक इंच पर। इंटरनली जो वायर्स हैं वो डैमेज ना हो, उन पे कोई कट ना हो, इस चीज़ का ध्यान भी रखना है। तो क्रिम्पिंग टूल पे इस तरह का ping P I N G space 127.0.0.1 और एंटर करते हैं। तो अगर वहाँ से आपको रिप्लाई आ रहा है, इसका मतलब आपका लैन कार्ड ओके है। इन केस आपका लैन कार्ड फॉल्टी है तो आपको वहाँ से रिप्लाई नहीं आएगा। तो इस तरीके से आप लैन कार्ड की सेल्फ टेस्टिंग ले सकते हैं। और अब हम बात करते हैं सबनेट मास्क की। तो ये जो आप देख रहे हैं ये है सबनेट मास्क। ए क्लास का डिफ़ॉल्ट सबनेट मास्क होता है 255.0.0.0, B class 255.255.0.0, C class 255.255.255.0। Subnet mask specify करता है कि आईपी एड्रेसेस में कौन सा पार्ट आपका नेटवर्क का है और कौन सा पार्ट आपका होस्ट का है। अब हम इसको बाइनरी में कन्वर्ट करके देखते हैं। तो अगर फर्स्ट सबनेट मास्क को यानी कि ए क्लास के सबनेट मास्क को आप बाइनरी में कन्वर्ट करते हैं तो इस तरीके से आप देखें, first eight, second sixteen, third twenty four bit का होता है। हम जो अभी करंट में यूज कर रहे हैं वो IP4 वर्जन है। IP4 वर्जन 32 बिट का होता है और अभी जो लेटेस्ट IP6 वर्जन आया है जो 64 बिट का होता है, जिसके अंदर नंबर ऑफ फोर्सेस IP4 की तुलना में और भी ज़्यादा हैं। तो ये आपने देखा।
ये जो आप देख रहे हैं ये कैबिनेट का इंटरनल स्ट्रक्चर है और मैंने इसके दोनों साइड्स के कवर्स निकाल रखे हैं। और ये जो नीचे का आप देख रहे हैं ये है कैबिनेट में मदरबोर्ड के लिए बेस है। आपका बोर्ड इस बेस के ऊपर लगेगा। ये जो ये जो चीज़ आप देख रहे हैं स्क्रू, ये है स्क्रू बेस। इस तरह के जब आप नया कैबिनेट परचेज करते हैं तो आपको मिलेंगे, उसको आप इन होल्स के ऊपर लगाएंगे। और ये जो मदरबोर्ड है, इस मदरबोर्ड में ये होल्स होते हैं इस तरीके से, और इन होल्स को जो कैबिनेट्स के होल्स होते हैं उनको मैच करना है, यानी कि आपका बोर्ड इन होल्स पे यानी कि इस तरह से लग जाए कि वो होल्स जो कैबिनेट के होल्स हैं और आपके बोर्ड के होल्स मैच कर जाएं। और उसके बाद आप जो।